तासिल बरेली जिलार रायसेन में प्रदीप वर्मा हत्याकांट चर्चा का विशय बना हुआ है। प्रदीप वर्मा की बेटी ने प्रदीप वर्मा की बेटी ने पुलिस थाना बरेली पहुचकर कुछ महत्पूर्ट बुद्दिवों के साथ आवेदन प्रस्तुत कर जाच की मांगी है। गया और अब स्वयम चालक ने पुलिस के समक्ष समर्पन किया है और पुलिस ने रिमांट पर ले लिया है। सचा ही जानने के प्रयास किये जा रहे हैं। अग्षण के समक्षाओ के लाच के समक्षाओ कर अग्यां है। आप सबसको पता ही है मामला क्या है मेरे पता की हच्या की गई कि अब लोग यहीदेख नहीं कि काम कहां तक पहुचा है कैसा है अभी तो थाली उसको पकड़ा गया जो रिमांड है उसमें ही तब उत्विथियां खुलेंगी कि क्या है यह नहीं है और दिश्चा के रख आई है कि देखे अभी कुछ भी कहना बहुत ही जल्दी होगा चल्दवाजी में होगा क्योंकि अगर कोई ड्राइवर है कोई आपका साथी है कोई आपका काम करने वाला करमचारी है तो जब कोई गलती करता है तो कोई कुछ भी बोल देता है उतनी सी बात से किसी के हथ्या नहीं होती है तो इस बारे में पुलिस भी अच्छे से उन्हें पता है कि उन्तों रिमाण में जब लिया गया है तो उसका पुरा र्याप्था पुलिस करेगी, हर चीज को देखेगी और बात सामने निकल के आएगी ही आएगी, जो भी बात होगी आप सब के सामने आएगी ही आएगी अभी तो प्रॉपर्टी विद्वाद तो चली रहा है काफी टाइम से जो अभी एकदम खतम होने ही वाला था चार तारिक की पेशी लगी हुई थी हाँ वो तो है चार तारिक तो उनका जज्जमेंट था और जो खतम होने वाला था विद्वाद और अब ऐसी घटना हो गई ह है कि वह थोड़ा टाइम लगेगा उसमें अभी इस वामले में कुछ भी कहना सही नहीं होगा क्योंकि कोट में एक है तो आप अच्छा वेपार था और मेंको बारासाव होगा है इनके पास कि बढ़िया मतलब कोई आज तक हमें दिक्कत नहीं है कि अधिक नहीं उसका ड्राइवर का वेवार भी अच्छा था मगर यह घटना पता नहीं किते हुई है कि अधिक नहीं नहीं कभी नहीं दाटा उनका विवार भोट अच्छा था वाइस एफ रेड़ क्ले रायसेंज विवरेंद्र रावत के रिपोर्ट